जहिन डिफेंस लवर्स आज की टॉप हैडलाइन्स कुछ इस प्रकार है। जहिन डिफेंस लवर्स आज की टॉप है। जहिन डिफेंस लवर्स आज की टॉप है। जहिन डिफेंस लवर्स आज की टॉप है। मारे के दोनों आतंकियों से दो AK-47, 9 magazine, 300 round, 5 grenade और other administrative stores recover किये गए हैं। और ये भी देखने को मिला है कि ये आतंकी आर्मी की uniform पहन की आये थे। यानि कैसा लग रहा था कि मानो एक बाफ फिर से ये उरी जैसे हमले को ही अंजाम देने की कोशिस में थे। और बाकि रिपोर्ट में ये भी बताया गिया है कि खराब मौसम और घनी धुन्द के कारण ये दोनों आतंकी आर्मी पोस्त के अंदर गुशने के कोशिस में थे। और ऑफिशल्स और कुछ आई विटनिसेस की मताबिक जो पहला गन शॉट था वो सुभह की करीब दो बज़े सुनाई दिया था जब यातंकी कैंप की बाहर की फैंसिंग को ब्रीच करने की कोशिस कर रहे थे और बाकि तब से एक जॉइंट ऑपरेशन भी लॉंच किया गय इसके अलावा दूसरा महत्व पूर अपडेटी है कि इस्ट मोजो की तरब से उनके ऑफिशल ट्विटर हैंडल से ट्विट करके एक रिपोर्ट की गई थी इसमें ये दावा किया था किया था कि आर्मी का एक चौपर अरुनाचर प्रदेश के तवांग डिस्टिक में क्र The Financial Express की तरब से जारी की गई रिपोर्ट की मुताबिक भारत और अमेरिका के बीच तीस प्रिडेटर आम्ड ड्रोन्स वाले जो डील है उसे बेहिदी जल अंतिम रूप दिया जा सकता है और इस रिपोर्ट में सोर्स के हवाले से भी बताया गिया कि इस डील के लिए खास त आत्म निर्वर भारत इनिशेटिव के हिस्से के तौर पर फॉरन मिलिटरी सेल्स रूट के माधियम से गौर्मेंट टो गौर्मेंट डील होगी तो ऐसे में यूएस की तरब से भारत के लिए ट्रांसफर ओफ टेक्नलोजी का प्रस्ताव भी दिया गया है ताकि भारत खु यूएवी इसको बनाती है और जबकि इंडियन वी ओलर इन प्रिडिटर ड्रोंस के अन आम्ड वर्जन का भी स्तमाल कर रही है जो कि यूएस से लीस पर लिये गए तो उनके परफॉर्मेंस से ही प्रभावित होकर इंडियन वी ड्रोंस के आम्ड वर्जन के साथ भी जाना चाहती है और बाकि जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि इस डील के तहट जो 30 प्रिडिटर राम ड्रोंस भारत आएंगे तो उनमें से 10-10 ड्रोंस एक्वली इंडिराम फोर्स की तीनु सर्विसे यानि कि आर्मी नेवी एर फोर्स की बीच डिवाइट किये जाएंगे इसके भारत के MMR से ये डील काफी लंबे समय से पैंडिंग बढ़ी है और दूसरा कि भारत अपना खुद का 5 प्लस जेनरेशन का फाइटर बना रहा है अंतरास्टर इस तरफ पर आतंगवात के खिलाव इंटरनेशनल कम्यूनिटी के साथ बैटल को शेर करने की मामली पर एक बाफ फिर से चीन का दोगलापन या यू कहें उसका डबल स्टेंडर्स सामने आ चुका है हुआ यहे कि चीन ने एक बाफ फिर से UNSC में पाकिसान-based सुवरों के संगणन जैश का एक टॉप का सुवर जिसका नाम है अब्दुल रॉफ अजहर तो इस पर प्रतिबंद लगाने वाले भारत और अमेरिका के प्रस्ताव को डिले करवा दिया है और चीन की तरब से इस आतंकी पर प्रतिबंद लगाने वाले प्रस्ताव पर टेक्निकल होड लगाने की वज़े से अब यह जो प्रपोसल है और डिले हो चुका है और जो ये अब्दुल रॉफ अजर है जिस पर प्रतिबंद लगाने वाला प्रस्ताव पेश किया गया था तो ये सुवर कई सारे आतंकी हमलों के फ्लैनिंग और एक्जेक्यूशन में इंग्लूडिंग 1999 में इंडियन एर्लाइन्स एरक्राफ्ट का हाईजेक, 2001 में इंडियन पार्लेमेंट पर एटैक और 2016 में पठान कोर्ट इंडियन एरफोस बेस पर एटैक तो इन सभी में यही अब्दुल रॉफ अजर शामिल था और सोर्सिस को कहना है कि पाग वेज आतंक्यों की लिस्टिंग वाले लगभख सभी मामलों पर चीन द्वारा इस तरह के पॉलिटिकली मोटिवेटेड एक्शन्स यूवन इससे सेंक्षिन कमिन्टी के काम करने के तरीकों को भी कमजोर करती है और अज़र पहली बार नहीं जब चाइना द्वारा आतंक्यों के लिस्टिंग वाले मामले पर इस तरह की बाधा दाली गई हो जबकि जून 2022 में चाइना ने ही लशकर के अब्दुल रह्मान के सेंक्षिन पर भी इसी तरीके से बाधा दाली थी और यह भी भारत और यूएस का एक जॉइंट प्रोपोजल था गगन्यान मिशन के तहट भारती स्पेस एजेंसी इसरो ने एक और मेजर माइलस्टोन को हासिल किया है और वो यह है कि कल 10 अगस 2022 को सरी हरीकोटा से इसरो ने गगन्यान मिशन के क्रू एसकेप सिस्टम के लो एल्टिट्यूट एसकेप मोटर की सफलतप प्रूवक टैस्ट फैरिंग को कम्प्लीट किया है और इसरो की तरफ से बताया गया है कि जो एक क्रू एसकेप सिस्टम है तो गगन्यान मिशन में इसके एक बहुत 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 भूट भूमी का होने वाली है और वो यह रहेगी कि अगर मिशन के दौरान किसी भी दर की कोई घटना होती है तो इस मिशन के एस्टोनॉट्स को रेस्क्यू करने के लिए यह क्रू एसकेप सिस्टम गगन्यान मिशन के क्रू मॉडियूल को बहार निकाल देगा और कल जो इस सिस्टम की लो एल्टिटूट एसकेप मोटर की टेस्ट फैरिंग कंड़क की गई है तो यह मोटर सिस्टम खास करके तब काम आएगा जब मालने जगर फ्लैट की इनिशिल फेस में मिशन को एबॉट करने की जरूट पड़ती है तो ऐसे में यह मोटर सिस्टम क्रू एसकेप सिस्टम को एक जरूरी थ्रस्ट देगा ताकि एसकेप सिस्टम लाँच वेहिकल से क्रू मॉड्यूल को बाहर निकाल सके और वाकि कल जो इसका टेस्ट कंड़क किया गया था उसके में अब्जेक्टिव्स थे मोटर बैलिस्टिक पैरामिटर्स को एवेलवेट करना मोटर सब सिस्टम की परफॉमेंस को वैलिडेट करना डिजाइन मार्जिन्स को कंफर्म करना सभी इंटरफेसिस की इंटिग्रिटी को वैलिडेट करना और इसी तरह की कुछ और अब्जेक्टिव्स कलके इस टेस्स में रखे गए थे ग्लोबल उनिवरस्टी से पीजडी और टेलेंटिट ग्रैजुएट्स और आइटी के सुरेंट भी शामिल थे और जिस इंडियन स्टाटो द्वारा है सफलता हाजिल की गई है उसका नाम में पैनियन एरो स्पेस जिसने चार पॉइंट पांच किलो न्यूटिन के टबो जैट इंजन को डिजाइन और वैलिडेट किया है और वे तीन से बारा किलो न्यूटिन तक के थ्रस्वाल एंजिन को विक्सित करने पर भी काम कर रहे है 9 अगस्त को भारत के डिफेंस फर्म जन टेकलोजिस द्वारा नाजरीन आर्मी के सामने उनके अत्या अधुने एक कॉमबेट ट्रेनिंग सॉलिशन्स को पेश किया गिया था जो कि भारत के आथ पर निर्वर भारत इनिशेटिव के तहट हमारे डिफेंस एक्सपोर्ट को बड़ावा देने के उद्धेशी के साथ था इसके अलावा एक अपडेट यह है कि गुरुवार को चाइना और साउथ कोरिया के बीच यूएस के थार्ड मिसाल डिफेंस सिस्टम को लेकर एक क्लैश देखने को मिला है और इस अपड़ा साउथ कोरिया के फॉर्ण मिनिस्टर की चाइना के पहली विजिट के बाद अब दोनों देशों के बीच यूएस के थार्ड मिसाल डिफेंस सिस्टम को लेकर डिस एग्रिमेंट देखने को मिला है कहने का मतलब यह है कि चाइना की तरफ से साउथ कोरिया को यह गहा गया था कि वे थार्ड मिसाल डिफेंस सिस्टम की एडिशनल बैटरिस को डिपलॉय ना करें और इनके इस्तिमाल को भी लिमिट में रखें और जबकि South Korea के ये कहना है कि वे इस सिस्टम को केवल self-defense के लिए इस्तिमाल कर रहे हैं वागि इसके अलावा China के तरब से Taiwan के लिए जारी की गई उनके last warning के बाद Taiwan के आर्मी ने एक बाफिर से आज गुरुवार को live fire drills को conduct किया था और इस drill के हिस्से के तरब पर कुछ howitzers और target flares को fire किया गया था और जब कि China ने आज एक बाफिर से last warning जारी करी जिसमें China के officials का कहना था कि Taiwan के आजादी और उकसावे के लिए बाहरी ताकतों के साथ मिली भगस से केवल उनके सोयम की निधन में तेजी आएगी और Taiwan को आपदा में धकेल दिया जाएगा इन सबके लवा एक statement French Navy Chief की तरब से देखने को मिली है जिसमन उने Chinese Navy की progress के बारे में बात करते वह ये कहे कि 2030 तक जो Chinese Navy है वो US Navy की comparison में धाई गुना जादा बड़ी हो जाएगी लेकिन इसके साथ उनने ये भी कहे कि उनने ये विश्वास है कि विश्वे ताकतों का गडबंदन चीन को हरा सकता है और खेर बाकि अब समय है आज के तिहास का आज़े के दिन 1989 में एनज़े की 51 Special Action Group के रेंजर राम चंदर सिंग ने अपनी जीवन का सरवोच चिप बलिदान दिया था बाकि आपके लिए आज का सवाल इंडिन एर्फोस में तेजस फाइटर्स के पहली स्क्वार्डरन का नाम क्या है और अब समय है आज के टॉप 3 कमेंट्स का जो ये रहे आपके स्क्रिन पर तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही उम्मीद आपको एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और बाकि हमारे मर्चेंडाइस के नए डिजाइन्स को चैक आउट करना ना भूलें जिसके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और बाकि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें झाल